Radhe, welcome to Rang group, Kanak rang-astro and rang-astro. जब भी आपकी हार्ट लाइन इस क्षेत्र से आगे बढ़ के guru के इस क्षेत्र तक जा रही हो और आपकी मस्तिष्क रेखा चाहे वो जीवन रेखा के साथ बढ़ के आगे की तरफ बढ़ रही हो या स्वतंत्र रूप से सिंगल लाइन के रूप में आगे की तरफ बढ़ रही हो, अगर आपके shani के इस क्षेत्र के मध्य में यहाँ का gap सबसे कम है, यानी कि इस क्षेत्र को अगर देख ले बहुत ज़्यादा gap है, यहाँ पे अगर देख ले तो थोड़ा सा gap है, उसके मुकाबले यहाँ पे देखें तो ज़्यादा है। अगर आपकी हथेली में मध्य के मुकाबले इस क्षेत्र में gap या तो बराबर मात्रा में या उससे भी कम होता चला जा रहा है तो ये आपके आने वाले जीवन के सुखद स्थिति को दिखाने का कार्य करता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति के जीवन में लगभग 22 से 24 वर्ष तक संघर्ष की स्थिति बनी रहती है। तत्पश्चात बहुत ही तीव्र सफलता के योग जातक के जीवन में यहाँ पर बनते हैं और जो उनकी उम्मीद रहती है उससे कहीं ज़्यादा उनके जीवन में धन की प्राप्ति के योग बनते चले जाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने घर से बाहर जाकर ज़्यादा सफल होते हैं, यानी कि जहाँ जिस ज़िले, शहर या जिसे कह सकते हैं कि राज्य में वो है, उससे बाहर के क्षेत्रों में अगर जाएं तो वहाँ पे जो इनकी क्षमता है वो और ज़्यादा निखरती है और वहाँ पे और ज़्यादा बेहतर तरीके से ये अपने आप को साबित कर पाने में सक्षम होते हैं। ऐसे लोग चुलबुले प्रकृति के भी होते हैं, लेकिन समय शुरुआत में इनको कहीं ना कहीं दबाने का काम करती है, इनकी सीरियसनेस को बढ़ाने का काम करती है। लेकिन ज्यों-ज्यों आर्थिक स्वतंत्रता इनके जीवन में आती चली जाती है त्यों-त्यों ये और ज़्यादा खुलने लगते हैं और इनकी जो छुपी हुई प्रतिभाएं हैं, टैलेंट है, वो भी निखरनी शुरू हो जाती है, वो भी बाहर आनी शुरू हो जाती है और आपके जीवन को और भी ज़्यादा समृद्ध करने का काम करती है। अब इसी के मध्य में मान लो कि यहाँ पर कोई लाइन है जिसने कि आपकी हेडलाइन को और हार्ट लाइन को दोनों को आपस में कनेक्ट करने का काम किया है, जो कि बीच में कहीं से भी टूटी हुई नहीं है, तो ऐसी स्थिति और भी सुंदर है, क्योंकि ऐसी स्थिति में धन योग काफी तीव्र बनते हैं और धन स्थिर होते हैं, यानी कि रुकेंगे आपके पास। ऐसा नहीं है कि आए और बस निकल गया, खर्चे इतने ज्यादा हैं कि कमाई से कोई लाभ हो नहीं रहा है, तो ऐसी स्थिति को नहीं बढ़ने देगा। इसके अलावा अगर शुक्र की स्थिति यहाँ पर प्रबल है तो, तो सोने पे सुहागा है, दुनिया की तमाम प्रकार के सुखों की स्थिति आपके जीवन में बढ़ती चली जाती है। वहीं एक चीज पर गौर करना, अगर मस्तिष्क की रेखा यहाँ पर नीचे की तरफ बढ़ने लगी तो थोड़ा सतर्क हो जाना, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा कि मन जो है ना आपका वो इतना चंचल हो जाएगा जिस पर नियंत्रण पाना मुश्किल हो जाएगा। ऐसी स्थिति में आएगा बहुत कुछ, लेकिन उसे रोक पाने में आप सक्षम नहीं होंगे। ठीक है, अब इसमें कुछ और चीजें हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो पाएंगे कि हार्ट लाइन जो है यहाँ से आई है, आगे बढ़ी है। अब देखना है कि इसका मूवमेंट किस तरफ है। अगर सबसे हम नज़दीकी बात कर रहे हैं तो पाएंगे कि अगर guru के क्षेत्र तक गई है तभी यहाँ पर सबसे छोटा एरिया होगा। अगर ये मुड़ जाएगी तो ऐसा नहीं होगा, लेकिन इसमें से रेखा तो निकल सकती है ना, ये दो मुखी तो हो सकती है ना। तो अगर दो मुखी स्थिति हो जाए तो ये अत्यंत सुंदर है। अगर shani का ये क्षेत्र भी आपके हक में है तो अच्छा है, तो इस पर बुरी लाइंस नहीं है, तो इसका जो यहाँ की जो प्रिंट है वो आपके हक में है, तो यहाँ का जो माउंट एरिया है वो पूरी तरीके से डेवलप है तो, और अगर यहाँ पे इसके अलावा चाहे ट्राइडेंट आ जाए, ट्रायंगल आ जाए, कुछ भी आ जाए, तो वो यहाँ पे जो भी शुभ चिन्ह है वो आपके फायदे के लिए काम करेगा। अशुभ चिन्ह इसके शुभ प्रभाव को कम करेगा। लेकिन अगर ऐसे यानी कि अर्ध विष्णु चिन्ह की स्थिति आपके इस क्षेत्र में अगर आ जाए तो ये और भी ज़्यादा जातक के जीवन को सुंदर बनाने का काम करती है। ऐसी स्थिति में जातक के चाहे रिश्तेदार हो, चाहे जातक का जीवन साथी हो, वो सब काफ़ी सहयोगी, सपोर्टिव और आपके जीवन को और भी उन्नति देने में सहयोग करने वाले होते हैं। संतान जो होती है वो गर्व करवाने का काम करती है। जातक धार्मिक गतिविधियों में भी काफ़ी भाग लेता है। लेकिन एक और चीज़, अनोखी चीज़ बता रहा हूँ, अगर ऐसी स्थिति में किसी का mangal यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रबल हो, काफ़ी आक्रामक हो, तो ऐसे व्यक्ति बड़े क्रांतिकारी होते हैं, बड़े बागी होते हैं और आजकल के ज़माने में अपने एक नियम को या सिद्धांतों को मानने वाले हो जाते हैं, एक पंथ को मानने वाले हो जाते हैं। अगर सही जगह पे हैं तो समाज में उजाला फैलाएंगे, अगर गलत जगह पे है तो इतना अंधकार फैला देंगे कि पूछो मत, धुआं धुआं कर देंगे। तो ऐसी स्थिति को भी ये बना देता है। तो ये रेखाएं आम नहीं है, इस पर ध्यान देने की जरूरत है। अब मान लो यहाँ पर रेखाएं आगे की तरफ बढ़ी, यहाँ पर जो जीवन रेखा है वो नीचे के इस क्षेत्र में आई और यहाँ से रेखाएं ऊपर की तरफ चलती चली गई। अब क्या है, इसने सिंगल रेखा दोनों को कनेक्ट कर रखा है तब तो अत्यंत शुभ है, लेकिन अगर नीचे से कर रखा है तो फिर कैसा है, तो और भी ज़्यादा सुंदर फल जातक को यहाँ पर मिलेंगे, क्योंकि इससे अब तीन लाभ होंगे। एक तो धन की स्थिति अच्छी बनेगी, दूसरी निरोगी काया जातक की यहाँ पर हमेशा बनी रहेगी, साथ ही बुद्धि जो है यहाँ पर सही स्थिति में जातक को मार्ग दिखाने का काम करेगा, वो जो है यहाँ से वहाँ भटकने का काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर जो है स्वस्थ मन, स्वस्थ तन की स्थिति बनी रहेगी और स्वस्थ धन की स्थिति भी जातक के जीवन में लगातार बनी रहने का काम करती है। राहु का क्षेत्र बशर्ते अच्छा होना चाहिए, तो इससे क्या होगा कि और भी सुख मिलेगा, थोड़ी सी कमजोरी होगी तो थोड़ा बहुत नुकसान होता रहेगा। तो ऐसी ही स्थिति बनती है। अगर दोनों हथेली में ऐसी रेखा हो तो तो अत्यंत शुभ है, अगर नहीं हो तो देखना पड़ेगा कि दूसरी हथेली में क्यों कर नहीं है और इसका क्या कारण है, इसका किस तरीके से इसके शुभ फल को हम प्राप्त कर सकते हैं, और अगर दुर्योग है तो उससे कैसे उससे हम मुक्त हो सकते हैं। मिलते हैं फिर, तब तक जय जय श्री राधे। Realastro rang-astro.